Hello everyone, आज मैं परवल मसाला फ्राई बनाने वाली हूँ। ये मसालेदार फ्राई परवल का बहुत ही अच्छा लगेगा। तो देखिए मैं यहाँ पर परवल 500 ग्राम ली हूँ। इसे अच्छी तरह से इस तरह से छील लेना है ऊपर का भाग को, और ऊपर नीचे का हटा लेना है। इस तरह से आराम से ये छिलका निकल जाता है। तो हर एक परवल को इसी तरह से कर लेना है। तो एक एक करके सारे को मैं हटा लेती हूँ। यहाँ पर मैंने यहाँ 500 ग्राम परवल लिया है। देखिए मैंने यहाँ पर परवल को सारे को छील लिया है और धो के मैं यहाँ पर परवल को, एक परवल को मैं दो भागों में काटूंगी। तो इस तरह से इसे काट लेना है, दो भागों में परवल को कर लेना है। तो मैं एक एक करके सारे परवल को काट लेती हूँ। मैंने काट लिया है। यहाँ पर मैं मीडियम साइज का 4 आलू मैंने लिया है और जिसे मैं धो ली हूँ और इसे 4 भागों में काट लेना है। एक आलू को 4 भाग करना है। तो इस तरह इसे मोटा ही रखना है, पतला बिल्कुल नहीं करना है। तो मैंने काट लिया है आलू को। चलते हैं मसाले की तरफ। तो देखिए मैंने यहाँ पर 3 हरी मिर्च लिया है, 1 इंच अदरक का जिसे मैंने छोटे टुकड़ों में काट लिया है, 1 प्याज लिया है जिसे मैंने काटा है, और यहाँ पर एक गांठ पूरा ही मैंने लहसुन का लिया है जिसे मैंने यहाँ पर छील के जार में मैं डाल रही हूँ। 1 चम्मच यहाँ पर मैं जीरा ली हूँ, आधा चम्मच काली मिर्च, 1 चम्मच धनिया, यहाँ पर मैंने 1 इलायची लिया है और यहाँ मैं 2 लौंग और एक बिल्कुल छोटा सा ही मैंने यहाँ दालचीनी लिया है और थोड़ा सा पानी डाल के इसे पीस लेते हैं। तो देखिए मसाला पीस चुका है, इसे एक बर्तन में निकाल लेते हैं। अच्छी तरह से निकाल लेंगे, इसमें पानी भी डाल के। अब यहाँ मैंने कढ़ाई में तेल डाल लिया है, तेल गरम हो चुका है। सरसों का तेल मैंने 2 चम्मच लिया है। तो इसे मीडियम फ्लेम पर मैं अभी फ्राई करने वाली हूँ इसे, परवल को। तो इसे मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई करना है, हाई टू मीडियम रखेंगे फ्लेम को। तो देखिए कुछ देर के बाद इसमें इस तरह से कलर चेंज होने लगेगा। ना तो इसे बिल्कुल कम ही फ्राई करना है, ना ही बिल्कुल ज़्यादा। तो देखिए इस तरह से कलर इसका चेंज हो जाए, हल्का ब्राउन हो जाए तो इसे निकाल लेना है। तो ये बिल्कुल अच्छी तरह से फ्राई हो चुका है। अब मैं आलू को डाल रही हूँ इसी तेल में, मैंने दोबारा तेल नहीं डाला है। बस 2 चम्मच तेल में ही ये पूरा फ्राई हो जाता है और सब्जी भी बन जाता है। ऊपर से नहीं डालना है तेल ज़्यादा। तो मैं एक ही बार में सारे आलू को डाल दी हूँ और इसे भी फ्राई कर लेते हैं गोल्डन ब्राउन होने तक। तो देखिए यहाँ पर गोल्डन ब्राउन हो चुका है।
अब इसे भी निकाल लेते हैं। फिर से मैंने यहाँ पर एक प्याज काटा है जिसे मैं डाल लेती हूँ और अभी मैं मीडियम फ्लेम पर ही पका रही हूँ। इसे गोल्डन ब्राउन होने तक भूनेंगे। तो देखिए ब्राउन हो चुका है। तो मैं यहाँ पर पिसा हुआ मसाला को डाल रही हूँ। इसमें थोड़ा सा पानी भी लेंगे, मसाला लगा हुआ है तो। और इसे अभी मीडियम फ्लेम पर ही मैं रखी हूँ। अभी मैं यहाँ पर हींग डाल रही हूँ, चुटकी भर मैंने यहाँ लिया है। आधा चम्मच मैंने यहाँ पर हल्दी लिया है। 2 टमाटर को काट कर मैंने डाला है यहाँ पर। आधा चम्मच मैंने काश्मीरी मिर्च और यहाँ पर सब्जी मसाला डालेंगे 1 चम्मच और स्वाद अनुसार यहाँ नमक भी मैं डालूँगी। अब फ्लेम को मैं बिल्कुल कम कर दूँगी, बिल्कुल लो फ्लेम पर। अब मसाला को मैंने लगभग 2 मिनट भुना है लो फ्लेम पर। अब आलू डालकर इसे 1 मिनट लो फ्लेम पर भून लेते हैं पहले आलू को। अगर फ्रेंड्स आप लोगों को मेरी ये रेसिपी पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो देखिए मैंने यहाँ पर आलू को डाल लिया है और इसे बिल्कुल लो फ्लेम पर भूनेंगे 1 मिनट के लिए। देखिए 1 मिनट हो चुका है। तो मैं बिल्कुल छोटे गिलास में, आधे गिलास में यहाँ पर पानी डालूँगी, इससे ज़्यादा पानी नहीं डालना है इसमें। और उसके बाद मैं यहाँ पर परवल को डाल दूँगी और इसे बिल्कुल लो फ्लेम पर ही अब पकाएंगे। हाई फ्लेम हम बिल्कुल नहीं करेंगे, ना मीडियम फ्लेम करेंगे। तो इसे बीच बीच में ढकते हुए पकाएंगे, एक एक मिनट के बाद इसे चलाते रहेंगे और बिल्कुल ढक देंगे। देखिए एक एक मिनट में मैंने ढक्कन उठा के चेक किया है। तो इस तरह से ये पक रहा है, बिल्कुल जो कच्चापन होगा वो बिल्कुल अच्छी तरह से पक जाएगा। इसीलिए इसे ढक के ही पकाना है और बीच बीच में चलाते रहना है, पर फ्लेम को बिल्कुल भी हाई नहीं करना है। देखिए कुछ देर के बाद इस तरह से मसाला बिल्कुल परवल के अंदर जा रहा है और आलू में भी बिल्कुल लग जाएगा अच्छी तरह से और मसाले में बहुत अच्छा खुशबू आने लगेगा। देखिए बिल्कुल पक चुका है और ये गर्मा गर्म परवल बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। रोटी या चावल के साथ खाइए, बहुत ही अच्छा लगेगा। तो ये रेसिपी बन के बिल्कुल तैयार हो चुका है। वीडियो को देखने के लिए thank you.